हेलो फ्रेंज वेलकम तू आपर चानल योर न्यू डारेक्शन आज की वेकंसी है इंडियन आर्मी रैली आउनलाइन फॉर्म 2019 में एक और रैली की वेकंसी आ गई एक और डिस्टिक के लिए आ गई है सोल्जर जनरल ड्यूटी यहां पर भी वही पद है आठ्वी पास हैं आ इंटर पास हैं कुस भी आप पास हैं तो यह पास सकते है नौकरी बड़ी आशानीश हें और अब यहां पर आपको ना कोई फीस देनी है ना कोई परिक्षा होनी है केवल और केवल आपकी फिजिकल जो फिटरनेस अगर आप ओक हैं तो आप नोकरी के उच्छू खाएं वो भी सरकारी पूरे इंडिया से कहीं से भी हो आप इसमें नौकरी पासकते हैं तो आज किसी वीडियो में मैं आपको पुरी डेटेल से बताऊंगा कि अब और कहां पर यह रहली होने वाली है और कब से आउनलाइन आवाइदन होंगे क्या करना है आपको सारा प्रोसेदा इस वीडियो में आपको पता चलेगा बने रहें वीडियो के साथ अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो तुरंत वीडियो को लाइक कर दें और मैं उम्मिद करता हूँ कि आप इस वीडियो पर कम से कम 500 लाइक जरूर देंगे और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो तुरंट चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर दबा लीजिए यहां पर आप देख पा रहे हैं हम आ गए हैं अपनी औफिशल वेबसाइट पर यह vontade हैं और अधिक जानकारी अपको हमेशा वेबसाइट पर अपडेट मिलें आप पर रिजल्ट से ले वर्च चीज़े आपको हमेशा देखने को मिलेंगी चलिए आज ची जो वेकनसिया हम बात करेंगे वो रेली आ रही है आर्मी रेली जलंधर कैंट आउनलाइन फॉर्म 2019 से वेकंसी आ रही है हम इसको रीड पोस्ट पर क्लिक करते हैं और इसको कर लेते हैं ओपन क्योंकि यहां पर ही हमको सारी डिटेल्स देखने को मिलेगी तो सबसे पहले यह वेकंसी आई है च से और के बाद यह आ गई है इसमें इसमें झो आपके आवेदन है वो दो इसकी जो रहे लिए है वो एक अगस्स सुरू हो जाएगी और दस अगस्स तक कम्प्लीट कर ली जाएगी, कोई फीस आपको नहीं देनी है, कोई भी फीस यहाँ पर आपको नहीं देनी है, डेटा और बर्स देखते चलें, आपकी अगर आप सोलजर, तो कि छह पत हैं, दो प बर्त को साई से समझ लिया करें, बहुत सारे कमेंट आते हैं, सर इसके बीच में होगी, तो इससे समझ लेजिए, एक 81998 और 142002 के बीच में है, तो आप जीडी के लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक, आगे बढ़ते हैं, आगे आप यहाँ पर देखते हैं, कि हमारी जो सबसे पहले, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं, कि थोड़ा सा बैक हो गया है, मैं उसको ओपन कर लेता हूं तो बारा से, तो इसकी जो पहले क्यालिफिकेशन है, वो सब चीज हमें आप पर चेक करते हैं, तो यह आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, सबसे पहले, इंगलिस में आपके कम से कम पचास प्रतिसत होने ही चाहिए, और टोटल जो सब्जेक्ट है, उसको मिला कर कम से कम 40 प्रतिसत होना अनिवारे रखा गया है, समझ गया, अगली जो पोस्ट है, वो है, सोलिजर टेक्निकल एई की, इसमें जैसे पिछली भी पोस्ट जो मैंने इसमें बताई इसका सेम क्वालिफिकेशन वही है, इतनी, एक इक इक्सक्टर चीज इसमें और है, तीन साल का डिप्लोमा इंगिन का जरूरी है, क्योंकि यह इंगिन गा है, तो इस इंगिन का डिप्लोमा यहाँ पर अनिवारे रखा गया है, ठीक, अभ इस पार्ट वन मे तीन पोस्ट है ठीक है तो तीसरी पोस्ट है soldier nursing assistant की यहाँ पर आपको क्या है 10 plus 2 पास चाहिए science में physics, chemistry, math की जगे आपको biology पास चाहिए ठीक math की जगे केवल biology पास चाहिए English में आपको 50% ही चाहिए total subject मिलाकर आपका 40% होने चाहिए ठीक है या आप यसी डिगरी बाटनी से हैं जो लोग से हैं बायो साइंस से हैं इंगलिस हैं तो अभी आप इसके लिए आवयदन कर पाएंगे इसमें जो उम्रे सीमा बन रही है 17 साल 6 महिने से 23 साल के बीच में अगर आपके उम्रे सीमा आए इसके लिए आपको केवल और केवल हाई स्कूल पास चाहिए 45 प्रशसत होने चाहिए कम से कम टोटल मार्श 45 प्रशसत ठीक 17 साल 6 महिने से 21 साल के बीच में उम्रे सीमा अगर आपकी है तो सोल्जर जेनरल डूटी के लिए आप आवयदन कर पाएंगे अगला है सोल्जर ट्रेट्समेंड इसके लिए आपको केवल केवल आठवी पास कीपर मैस कीपर इसमें भी अनपद है होना चाहिए आप आवयदन कर पाएंगे अगली है सोल्जर क्लर्क या श्टोव कीपर की यहाँ पर 10 प्लस 2 इंटर्मेडियेट पास 60 प्रतिसत मार्च होने ही चाहिए ठीक है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हर सब्जेक्ट में 50 प्रतिसत के ऊपर मार्च होने चाहिए टोटल साथ सब्जेक्ट में 50-50 प्रतिसत ठीक है सो में 50 नमबर जैसा भी है ठीक पुम्र सीमा 17 साल 6 माइने से 23 साल उम्र सीमा होनी चाहिए तो यह पार्ट 2 भी समाब 6 पदों के लिए वेकंसी है बहुत ही अच्छे से आख को समझ में आ गया होगा ठीक है फिजिकल की बात करते है फिजिकल में भी 6 की 6 पोस्ट का दिया है सोलजर टेकनिकल के लिए ठीक है 170 सेंटीमीटर हाइट चेस्ट 87 नॉर्मल फुलाने के बाद 82 ठीक है अब सभी के लिए यही चाहिए सभी पोस्ट के लिए 170 सेंटीमीटर हाइट और 77 और फुलाने के बाद 82 चेस्ट दो जगे परिवर्तन है एक सोलजर टेस्ट में आपको 76 आपका सीना चाहिए फुलाने के बाद 81 चाहिए ठीक एक यह परिवर्तन है दूसरा है सोलजर कलर के लिए च्टोर की परिवर्में आपको 162 सेंटीमीटर हाइट चाहिए बाकी सेम सब में एक ही चीज है समझ गये आप 170 सेंटीमीटर हाइट 872 सीना ओके इसके अलावा कुछ चीज़े आपको क्वालिफाई करनी रहेंगी जैसे गुरूप 1 में अगर आप आवेदन करते हैं उपर की तीन पोस्ट में तो रन आपको 1.6 किलोमेटर 5 मिनट 30 सेकेंड में से पाच मिनट 45 पांच मिनट 31 से पाच मिनट 45 से यह पार करना रहेगा एगर सेकेंड के लिए करेंगे पूसब यहां पर आपको 10 यह आपके कंपलीटन चाहलिज मारना ही पड़ेगा यहां पर आपको च्छाए जो हमार मारना ही आपको जीक्जाइड से आपको क्वालिफाइ करना ही है यह आपको फिजिकल है बहुत अच्छे से यहाँप які ATP आप बिफिलीजियान यहाँ और आप जिए आप ऑपन कर लेंग्हें इस तरपा khác पर लिए रिजिई करने के बाद दुब़ारा कि सकते हैं RAM कर लिचिए इनकी इसके ऑफिशल वेफसाइट है यहां से भी आप सब चीज़ चेक कर सकते हैं और इस वर्दी से समझे रिलेटेट वीडियो आपर देख पाएंगे आप इसकी ऑफिशल नोटिफिकेशन के लिए आप यहां पर देख रहे हैं किलिक यह लिखा है यहां पर आप किलिक करिए और चीज़ आपको इस भरती से समझद बहुत हीं अच्छे से समझ में आ गई होंगी एक डिटेश आपको बता दी गई है इस भरती से समझ तो कुछ भी पॉइंटर नहीं छोड़ा अगया है कि आपको कुछ नह समझ मेया तो कुछ भी खण रहे गया हो आप वीडियो के नीचे कमेंट बाॉक्स में कमेंट करियेगा आपको रिपलाइ अवशय मिलेगा इस साइड का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा आप महापर क्लिक करेगा साइड पर आ जाएंगे आप हर चीछे अच्छे से पढ़ सकेंगे इसका ओरिजिनल पीडिया फाइल भी डाउनलोड कर सकेंगे वीडियो पसंद आया तो लाइक चैनल को सब्सक्राइब पर रखे बेल आइकन जरू दबाली जगातों कि यहां पर हर लेटेस्ट वैकेंस यहां को सबसे पहले देखने को मिलेगी फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में सब तक सभी साथियों को चैहें